Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा, जय श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है। दिनांक 2 सितंबर को पैदा हुए लोगों के पूरे वर्ष का हाल लेकर के मैं आपका एस्ट्रो फ्रेंड आपके सामने हूँ। आज थोड़ा स्वास्थ्य खराब है, इस वजह से मैं पर्दे के पीछे से आवाज़ दे रहा हूँ लेटे लेटे। ग्रहों की स्थिति बता देते हैं आप लोगों को। सूर्य सिंह राशि में, शुक्र और बृहस्पति तुला में, शनि धनु राशि में, मंगल केतु मकर में, चंद्रमा मेष में और नहीं माफ़ कीजिएगा, चंद्रमा वृष में है, कृतिका नक्षत्र है और <coughs> बुध राहु कर्क <coughs> राशि में। ये ग्रह मिलकर के आपकी शिक्षा से लेकर के सब कुछ आपका बताने जा रहे हैं, तो देख लीजिए। पहले शिक्षा के बारे में बता दें, थोड़ा सा उठापटक भरा दौर रहेगा, शिक्षा आपके बीच बीच में रुक जाया करेगी, जिसकी वजह से कुछ दिक्कतें आपको परेशान करेंगी। और हो सकता है कि माता पिता के साथ कहीं विवाद की स्थिति खड़ी हो जाए और पैसे वैसे आपके रुक जाए आने, तो पैसे की वजह से शिक्षा प्रभावित होगी अगर आप 2 सितंबर को पैदा हुए हैं। शिक्षा में बदलाव आप अक्टूबर नवंबर में ला सकते हैं अगर आप बदलना चाहें तो। उस दौरान मंगल की स्थिति कुंभ राशि में हो जाएगी, मीन में हो जाएगी, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। कुंभ आपके सातवें भाव में ही आ जाएगा मंगल सिंह लग्न का जो इस समय वर्षफल है। व्यापार, व्यापार की स्थिति थोड़ी सी गड़बड़ है। बड़े डिसीजंस अक्टूबर नवंबर में टाल दीजिएगा। कोई आपको निवेश के लिए ऑफर करता है तो पहले एक बार कुंडली दिखा लीजिएगा। साझा आपका टूट सकता है और व्यापार में दक्षिण दिशा से कुछ लॉस हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर, इस वर्ष 2 सितंबर को पैदा हुए लोग जो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं, नवंबर दिसंबर में विदेश के लिए प्रयास कर सकते हैं या फिर स्वदेश में भी आप पूरब दिशा में अपने संस्थान को बदल सकते हैं। बहुत दिनों से विचार कर रहे थे तो इस साल अपने आप मई जून जो 2019 में है वो पूरी तरह से आपके लिए फेवरेबल रहेगा और शिक्षा का स्तर आपका जो है व्यापार का स्तर उठेगा। प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर में उठापटक आपको अक्टूबर से मिलना शुरू हो जाएगा। बॉस के आंखों की किरकिरी बन जाएंगी। सोच विचार करके कहीं अन्यत्र अपना काम करने का विचार करिएगा। एक बार कुंडली जरूर दिखा लीजिएगा। हो सकता है कि 2 सितंबर को पैदा हुए लोग जो प्राइवेट सेक्टर में प्रयास कर रहे थे तो पश्चिम दिशा से कुछ अच्छे ऑफर आ जाएं, बट वो समय 2019 मार्च के बाद का होगा, होली के बाद का।
सरकारी नौकरी, 2 सितंबर को पैदा हुए लोग जो सरकारी नौकरी वाले हैं उनके लिए समय बहुत अनुकूल है। उसमें कहीं से कोई रुकावट और कोई दिक्कत नहीं आएगी। हर प्रकार से आप एक अच्छे लेवल तक पहुंचने की कोशिश में सफल हो जाएंगे। अगर आप 2 सितंबर को पैदा हुए हैं तो सरकारी नौकरी में फरवरी का वेट ज़रूर करिएगा, कुछ बहुत अच्छा होगा, कुछ खास हो जाएगा आपके लिए। 2 सितंबर को पैदा हुए लोगों का गृहस्थ आश्रम अगर चर्चा करें तो हस्तक्षेप तो हो रहा है और वो समय 28 सितंबर के बाद आएगा। तो अपनी वाणी पर अंकुश लगाइएगा और किसी बड़े उम्र की महिला से कुछ सलाह मशवरा ले लीजिएगा। मैरिड लाइफ ठीक करने में बड़े उम्र की महिला का योगदान बहुत शुभ होगा। लव लाइफ उठा पटक रहेगा। नवम पंचम का संबंध बड़ा गड़बड़ बन रहा है, ये आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। संभालिए अपने आप को, बचाइए अपने आप को। बीमारियां, जॉन्डिस की शिकायत परेशान कर सकती है, आंखों की दिक्कत परेशान कर सकती है। अगर आप वृषभ, हम वृषभ कह रहे हैं महाराज, 2 सितंबर को पैदा हुए हैं तो हो सकता है कि बीमारी के नाम पर घुटने की दिक्कत भी आपको परेशान करे। शुक्रिया, धन्यवाद आप लोगों के इस प्यार के लिए। उपाय हम बता देते हैं, फटाफट नोट कर लीजिएगा। किसी कन्या की शिक्षा में मदद करके धन का दान अस्पताल में करिएगा। और अगर आज आपकी शादी की सालगिरह है तो हर मंगलवार को सुंदरकांड का पाठ करके एक बेल का पौधा, जो बेलपत्र होता है, किसी शिवालय में लगा दीजिएगा। धन्यवाद आप लोग के इस प्यार के लिए। प्यार बनाए रखिए, वीडियो को शेयर करिएगा, जब भी देखें तब भी आप उपाय कर सकते हैं। पूरे वर्ष आनंद देने वाला ये उपाय आपके लिए रामबाण साबित होगा। प्यार बनाए रखिएगा और मिलते हैं हम कल पुणे में और फिर आमची मुंबई वाले तैयार रहें। नमस्कार, Shri Radhe, love you all, take care, bye bye.
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।